Hello friends, wealth creation with channel पे आपका स्वागत है। आज हम CARBORUNDUM UNIVERSAL LTD share के बारे में बात करेंगे। हम उसकी वैल्यूएशन, फंडामेंटल्स और फ्यूचर अर्निंग के बारे में बात करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। CARBORUNDUM UNIVERSAL LTD is a part of Chennai based Murugappa group engaged in manufacturing, abrasive, ceramic और refractory and electro minerals. Business segments की बात करें तो ये एब्रेसिव में काम करती है, इंडस्ट्रियल केमिक्स और इलेक्ट्रो मिनरल्स, तीन सेग-, मेजर सेगमेंट है जिससे इनको रेवेन्यू जनरेशन होता है। रेवेन्यू स्प्लिट देखें तो इलेक्ट्रो मिनरल्स सेगमेंट से 25.3% इसको रेवेन्यू जनरेशन था फाइनेंशियल ईयर 22 में, एब्रेसिव से 38.5, इंडस्ट्रियल सेरेमिक से 24 और अदर से 13.2%। ज्योग्राफिकल स्प्लिट की बात करें तो इंडिया से 55% इसका रेवेन्यू जनरेशन था 22 में, जबकि रेस्ट ऑफ वर्ल्ड से 45%। कंपनी के मैन्युफैक्चरिंग प्लांट देखें तो वो इंडिया, रशिया एंड थाईलैंड में लोकेटेड है। कंपनी के मार्केट कैप हम देखते हैं तो 22,000 करोड़ के आसपास है और करंट प्राइस 1191 है। स्टॉक की पी 52.4 है। कंपनी की आरओई देखें तो 15.4% से अब वो आरओई हमें देखने को मिल रही है। कंपनी की इंट्रिंसिक वैल्यू 413 है। कंपनी का current ratio, healthy current ratio हमें दिखाई दे रहा है 2.74 है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी अच्छा है, मतलब कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर रही है। हम देख रहे हैं कि कंपनी कंटिन्यू अपनी आरओई को मेंटेन की हुई है या इसमें हमें हल्की सी ग्रोथ दिख रही है। जैसे कि आरओई हम 5 ईयर की एवरेज आरओई देखते हैं तो 15% थी, 3 ईयर की 15%, प्रीवियस ईयर में हमें कुछ डाउनवर्ड ट्रेंड देखने को मिला हल्का सा 14.9%, जबकि फाइनेंशियल ईयर 23 में हम आगे देखते हैं कि आरओई में हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिला है जो कि 15.4% है। वही हम देखते हैं कि पीई कैसी है कंपनी की, तो 10 ईयर की पी देखें 32.7 थी, 7 की थर्टी थ्री, 5 ईयर की एवरेज पी देखें 33, जबकि लास्ट 3 ईयर की पी देखते हैं तो 45.8 हो गया है। और अभी जो current price to earning ratio देखें तो 52.4 है। इस हिसाब से हम देखें तो कंपनी अभी महँगी हुई है क्योंकि कंपनी की पी हमें 33 की रेंज से 52 देखने को मिल रही है। एवरेज पेग रेशियो देखते हैं 5 इयर्स का 3.73 था, जो कि अभी करंट का पेग रेशियो हम देखते हैं 3.99 है। मीन्स अभी पेग रेशियो बढ़ा है, it means अभी कंपनी की वैल्यूएशन थोड़ी हाई हुई है। अगेन हमारा पैरामीटर्स होता है देखने का कंपनी कैश कितना जनरेट कर रही है लास्ट के ईयर्स में, अभी इसमें कितना इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिला है। कंपनी का 7 ईयर का कैश फ्रॉम ऑपरेशन देखें 320 था, जबकि अभी एवरेज कैश 5 ईयर्स का देखें 347 है। 3 ईयर का एवरेज कैश फ्रॉम ऑपरेशन देखें 375 है। तो कंटिन्यू कंपनी अपना कैश फ्रॉम ऑपरेशन बढ़ा रही है। प्रीवियस ईयर में हल्का सा हमें डाउनवर्ड ट्रेंड देखने को मिला है, बट अगेन करंट ईयर में कंपनी ने अच्छा कैश जनरेशन किया है।
दूसरा पैरामीटर हमारा ये होता है कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखते हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स और कैश फ्रॉम ऑपरेशन, उसमें कितना वेरिएशन हमें देखने को मिल रहा है। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखते हैं तो लास्ट टू ईयर का 735 है, जबकि कैश फ्रॉम ऑपरेशन हमने 675 दिख रहा है, जो कि एक हेल्दी रेंज में है। लगभग कंपनी जितना एनुअल प्रॉफिट अर्न कर रही है उतना ही लगभग इसको कैश रिसीव हो रहा है। मीन्स कंपनी के जो रिसीवेबल डेज हैं वो ज़्यादा नहीं बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट पैरामीटर हमारा क्या हम क्या देखते हैं, जब भी किसी कंपनी को हम एनालाइज करते हैं तो हम देखते हैं कि जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसका इंक्रीज हो रहा है क्या। तो हम देखते हैं जो प्रीवियस क्वार्टर का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था 190 करोड़ था, लेटेस्ट क्वार्टर का 169। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट लास्ट क्वार्टर में हमें डाउनवर्ड ट्रेंड देखने को मिला, बट अभी जो एक्सपेक्टेशन की जा रही है कंपनी से वो एक्सपेक्टेड है कि 210 के आसपास ऑपरेटिंग प्रॉफिट अपनी शो करेगी, जो कि अच्छी बात है। इस तरह हम नेक्स्ट पैरा देखते हैं earning before interest depreciation and tax, उसमें कंपनी कैसे परफॉर्म कर रही है। सेवन ईयर का एवरेज लें तो 11.9% था ईबिटा, उसके बाद फाइव ईयर का एवरेज देखें 12% हुआ, लास्ट थ्री ईयर की बात करें तो 18.9% का ग्रोथ देखने को मिली है। और लास्ट ईयर की हम बात करें तो हमें लगभग 28% की हमें ईबिटा में ग्रोथ देखने को मिलेगी, जो कि अच्छी बात है। कंपनी कंटिन्यू अपने पैरामीटर्स में इंप्रूवमेंट लेके आ रही है। इसी तरह सेल्स ग्रोथ की बात करें तो सेवन ईयर्स में 13.3% थी, फाइव ईयर की ग्रोथ देखें 14.4% ग्रोथ थी। इसी तरह थ्री ईयर की बात करें तो एवरेज जो सेल्स ग्रोथ देखने को मिली है हमें 21.4% मिली है। और अभी हम देखें तो लास्ट ईयर जो ग्रोथ कंपनी दिखाई वो 25.7% की है, जो कि काफ़ी हेल्दी ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। कोई भी कंपनी ग्रोथ तभी करेगी जब वो अपना सेल ग्रोथ भी उसकी अच्छी खासी हमें देखने को मिली। तो प्रीवियस क्वार्टर में जो सेल ग्रोथ थी 1200 करोड़ की थी, लास्ट क्वार्टर जो लेटेस्ट क्वार्टर अभी जून क्वार्टर गया है उसमें भी 1200 करोड़ के आसपास सेल्स थी। और अभी जो सितंबर क्वार्टर में कंपनी से एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वो 1434 करोड़ की सेल्स हमें दिखाएगी। तो ये काफ़ी अच्छी सेल मानी जाएगी, अच्छी ग्रोथ होगी। और जो एक्सपेक्टेड क्वार्टर की सेल वेरिएशन उसको हम सितंबर 2022 के क्वार्टर से कंपेयर किए तो लगभग 27% की ग्रोथ कंपनी हमें शो कर रही है, जो एक्सपेक्टेशन है। तो काफ़ी अच्छी एक्सपेक्टेशन लेके इसे मार्केट चल रहा है और इसका रिवार्ड भी दिया है कि कंपनी ने लास्ट वन ईयर में 50% से अबो रिटर्न जनरेट करके भी दिए हैं। इसी तरह हम ईपीएस की बात करें तो प्रीवियस क्वार्टर का ईपीएस 7.22 था, लेटेस्ट क्वार्टर का 5.96 है, जबकि अभी लेटेस्ट क्वार्टर में ईपीएस एक्सपेक्टेड किया जा रहा है कंपनी से 7.35%, जो कि अगेन हमें ग्रोथ ट्रेंड में ईपीएस भी दिखाई दे रहा है। अभी तक हमने फंडामेंटल्स के बारे में डिस्कस किया, पर अभी हम एक चीज़ नोटिस में कर रहे हैं, वॉल्यूम काफ़ी है। जो लास्ट ट्रेडिंग डे था ट्वेंटी टू सेकेंड, उसमें हमें वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा दिखाई दिया है। अभी तक हमने देखा है कि कंपनी ने last one year, less than one year में 800 से लगभग 1200 तक हो गया है। काफ़ी अच्छा प्राइस एप्रिसिएशन हमें देखने को मिला है और उसका रीज़न हमने देखा फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो, होते जा रहे हैं कंपनी के और वो इसी वजह से मार्केट ने इसको रिवार्ड दिया है। बट अभी लास्ट काफ़ी ज़्यादा हमें वॉल्यूम देखने को मिला है ट्रेडिंग एक्टिविटी। और इस वॉल्यूम के साथ साथ हमने क्या नोटिस किया है कि इस कंपनी में जो डिलीवरी रहती है वो लगभग 50 से अबो रहता है, पर बट हाई वॉल्यूम के साथ हमने देखा डिलीवरी है वो काफ़ी कम हुई है। तो ये क्या इशारा कर रहा है? क्या हमें ये मान लेना चाहिए कि कंपनी में जो अच्छे फंडामेंटल बने हैं, जो फंडामेंटल में हमें काफ़ी इंप्रूवमेंट दिखने को मिला है, उसके बेस पे ऑलरेडी प्राइसिंग हो चुके हैं वो फंडामेंटल जो सेल्स ग्रोथ आने वाली है, क्योंकि हम देखते हैं भी प्राइस में लगभग 50% का हमें एप्रिसिएशन देखने को मिला है। और जो अभी वॉल्यूम आया लास्ट ट्रेडिंग डे पे, उसमें क्या हुआ है कि वॉल्यूम के साथ साथ उसमें डिलीवरी जो क्वांटिटी है वो कम हुई है, डिलीवरी परसेंटेज कम हुआ है। कंपनी के क्वार्टरली सेल्स की बात करें तो कंटिन्यूस सेल्स में हमें ग्रोथ देखने को मिली है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी लगभग 14% के आसपास देखने को मिला है। ईयर ऑन ईयर देखें तो कंपनी बिल्कुल हमें सेल ग्रोथ दिखा रही है, बट बट हम यहाँ क्या देख रहे हैं कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो हमें डिटोरिएट होते हुए दिखाई दे रहा है। अभी लास्ट ट्वेल्व मंथ से देखा है कि वन परसेंट का हमें इंक्रीज देखने को मिला है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में। कंपनी की स्टॉक प्राइस की रिटर्न देखें तो टेन ईयर से ट्वेंटी एट परसेंट है, फाइव ईयर से ट्वेंटी सिक्स परसेंट और थ्री ईयर से सिक्सटी नाइन परसेंट। ये एक्सेप्शनल इसलिए दे, दिखाई दे रहा है हमें क्योंकि कोविड में जो क्रैश आया था उसका बेस इफेक्ट रहा होगा इसमें। और वन ईयर से देखें तो फोर्टी टू परसेंट का हमें प्राइस एप्रिसिएशन कंपनी के स्टॉक में देखने को मिला है। इस तरह हम डेटर डे की बात करें तो डेटर्स डे में बिल्कुल हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। इन्वेंट्री डेज हमें थोड़ा बढ़ता हुआ दिखा है। इसी तरह डेज पेबल भी हमें डिक्रीजिंग ट्रेंड में दिखाई दे रहा है। बट कैश कन्वर्जन हम क्या देख रहे हैं भी कंपनी कितने टाइम में कैश अपने प्रोडक्ट को कैश में कन्वर्ट कर लेती है वो हमें इंक्रीज होते हुए दिखाई दे रहा है। और वर्किंग कैपिटल साइकिल भी लगभग 90 डेज का है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रमोटर में सेलिंग की है, जबकि वहीं एफ I eyes ने इसमें बाइंग करते हुए दिखते हैं। इसी तरह डी आईज ने भी, भी अपना स्टेक इसमें इंक्रीज किया है, जबकि पब्लिक ने यहाँ परसेंटेज वाइज में देखें तो अपना स्टेक कम किया है, जबकि नंबर ऑफ शेयर होल्डर की बात करें तो थोड़ा सा हमें इंक्रीजिंग ट्रेंड दिखाई दे रहा है। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके वैल्यूएशन की। कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है, एक स्ट्रॉन्ग ग्रुप के साथ जुड़ी हुई है कि कंपनी की वैल्यूएशन हायर साइड हमें दिखाई दे रही है, क्योंकि कंपनी की जो ग्रोथ है वो कंपनी ने अपनी कॉन्फ्रेंस कॉल में 15% के आसपास हमें ग्रोथ के टारगेट्स दिए हैं और उसको देखें तो कंपनी की वैल्यूएशन में हायर साइड लग रहा है, क्योंकि जो कंपनी 15% से ग्रो होगी, कंपनी की पीई 52 है और पेग रेशियो 4 है, मीन्स कंपनी प्रीमियम वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रही है। वो भी उस केस में जब कंपनी अपनी कॉन्फ्रेंस कॉल में और अपनी एक्सपेक्टेशन में 15% की रेवेन्यू ग्रोथ की बात करती है। जो नॉर्मल वैल्यूएशन था 33 का, वहाँ से कंपनी का वैल्यूएशन इन तीन सालों में हमें देखने को मिला है 50 से अब चला गया है, जबकि कंपनी के जो ग्रोथ के प्रोस्पेक्ट्स हैं वो 15% के आसपास है। कंपनी में जो प्राइस एप्रिसिएशन है वो हो चुका है, बट जो प्रमोटर्स हैं, जिस सेक्टर में काम करती है कंपनी वो काफ़ी स्टेबलाइज है, थ्री सेगमेंट्स में काम करती है, तो हर स्टडी के लिए ले सकते हैं।